Hi everyone, a very warm welcome to all of you at Tandon classes. Guys, हम laxmikanth की समरी करने वाले हैं और आज पहला चैप्टर है आपका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, राइट। इसको समझने से पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो है वो डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का चैप्टर जो है वो आपका फ्रेम होता है। अब होता क्या है, कुछ पिछली बातें करते हैं। जैसे कि देखो, भारत में सिक्सटीन सोलह सौ में आपकी ब्रिटिशर्स जो है वो आते हैं। अब ये जो ब्रिटिशर्स होते हैं ये आते कैसे हैं, आपके ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में। अब ये ईस्ट इंडिया कंपनी क्या है, ये आपकी ब्रिटिशर्स के द्वारा बनाई गई एक कंपनी है। महज आप कह लो कि तीन चार लोगों की ये कंपनी थी जो भारत में आती है। अब ये भारत में किस लिए आती है, ये भारत में ट्रेड करने के लिए आपका आती है। ट्रेड का मतलब क्या होता है कि आपका एक तरीके से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, जिसको आप हिंदी में बोलते हो आयात और निर्यात, राइट। अब इंग्लिश को, ईस्ट इंडिया कंपनी को 1600 ईस्वी में क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा, यानी कि ब्रिटिशर्स के द्वारा एक चार्टर दिया जाता है। ये चार्टर्ड क्या होता है, ये एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें वो क्या करते हैं कि आपके ट्रेड करते हैं, ट्रेड कर सके इंडिया में ब्रिटिशर्स की ओर से, राइट। अब होता क्या है कि भारत में इनको भेजा तो जाता है ट्रेड करने के लिए, बट धीरे-धीरे इनका लालच बढ़ जाता है। जैसे ही सतारह सौ ईस्वी आती है, यानी कि सेवनटीन फिफ्टीज़ के बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है वो एज आ एडमिनिस्ट्रेशन करना शुरू कर देती है। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या है कि भारत में अपना एक तरीके से कह लो कि एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए लोगों पे रूल करना, या आप कह लो कि एक पर्टिकुलर एरिया को कैप्चर करके वहाँ के लोगों का, वहाँ के लोगों से रेवेन्यू लेना, ये सारे एक्सरसाइजेज जो है ईस्ट इंडिया कंपनी करना स्टार्ट कर देती है। तो एक ट्रेडिंग कंपनी से वो एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी और एडमिनिस्ट्रेशन का काम करती है, राइट। अब होता क्या है, सेवनटीन फिफ्टीज के बाद, यानी कि एक लड़ाई होती है, आप कह लीजिए 1757 में। ये लड़ाई, इस लड़ाई को हम बोलते हैं battle of Plassey, battle of Plassey. इस लड़ाई में क्या होता है कि जो बंगाल होता है, ठीक है, बंगाल उनका एक प्रेसिडेंशियल एरिया होता है। प्रेसिडेंशियल एरिया का मतलब क्या होता है कि जैसे समझ लो कि आपका कोई एक पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे आप ज़्यादातर अपने काम करते हैं, वैसे ही बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये इनके मेजर प्रेसिडेंशियल एरियाज होते थे। तो वो बंगाल में, बंगाल के जो नवाब होते हैं, नवाब का मतलब क्या है, किंग, वहाँ के किंग को हराकर बंगाल पे कैप्चर कर लेते हैं।
ठीक है। फिर बैटल ऑफ बक्सर होती है इसके बाद। उसके बाद क्या होता है कि उनको बंगाल का पूरा का पूरा राइट्स मिल जाते हैं रेवेन्यू वगैरह के, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर East India Company as a administration establish हो जाती है। बट उसके बाद एक इवेंट होता है 1765 के करीब। इस इवेंट में क्या होता है कि जो कंपनी होती है उसके बाद प्योरली ट्रेडिंग राइट्स भी आ जाते हैं। ट्रेडिंग राइट्स कह लो या आप कह लो कि वो जिसको आप बोलते हो दीवानी। दीवानी का मतलब क्या होता है कि आप किसी पर्टिकुलर स्टेट्स के जो है रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते हो। रेवेन्यू का मतलब यहाँ पे मेरा क्या है कि जैसे कि किसानों से टैक्स लेना, उनकी ही वो उनके वहीं पर वो खेती करें और वो ईस्ट इंडिया कंपनी को टैक्स दे रहे हैं अपनी ज़मीन पर। तो रेवेन्यू और सिविल जस्टिस, सिविल जस्टिस का मतलब क्या है, जैसे कानून वगैरह जो होता है, आप हमारे यहाँ पर आईएसपीएस है ना, वैसे सिविल जस्टिस। तो किस किस पर्टिकुलर स्टेट्स के मिले, जैसे कि आपका बिहार, उड़ीसा और बंगाल, इन तीन पर्टिकुलर स्टेट्स के इनको दीवानी मिल गए। तो ये एज अ ट्रेडिंग कंपनी से एक तरीके से क्या हुआ कि ये एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन कंपनी जो है वो बननी स्टार्ट हो गई। इस तरीके से ये आप कह लीजिए कि हमारा जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो आपकी इसकी स्टार्टिंग होती है, राइट। बट होता क्या है कि इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम हिस्ट्री तो नहीं सीख रहे, हम क्या सीख रहे हैं, हमारा चैप्टर है indian polity, मतलब हमारा सब्जेक्ट क्या है indian polity की हमारा भारत का संविधान जो है वो कैसे बना। अब इसमें आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगी, इस पर्टिकुलर चैप्टर में आप देखोगे दो तरीके के एक्ट्स होते हैं, दो तरीके से एक्ट्स को जो है कन्वर्ट किया गया है। एक आपका कंपनी रूल, राइट, एक आपका क्राउन रूल। ओके, अब यहाँ पे समझेगा बहुत ध्यान से बात। जैसे जब आप कंपनी रूल के बारे में बात करते हैं तो कंपनी रूल का मतलब यहाँ पर क्या है, देखो कंपनी रूल आपकी 1600 में जो ये कंपनी आती है, राइट, अब ये कंपनी वापस कब जाती है, ये कंपनी खत्म कब होती है। अब देखो कंपनी रूल में बहुत सारे एक्ट्स आते हैं। अब ये एक्ट्स क्या हैं, बात को बहुत ध्यान से समझना, बहुत मेजर छोटी सी बात है। ये ईस्ट इंडिया कंपनी है, ठीक है, ये एक तरीके की क्या थी, एम्प्लॉय थी। रियल जो थे आपके ऑनर कौन थे, वो रियल ब्रिटिशर्स थे। अब होता क्या है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ये भारत में सिर्फ ट्रेड करने के लिए आती है, बट करती क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन करना भी स्टार्ट कर देती है। तो क्या राजा को ये बात बुरी नहीं लगेगी, रियल ब्रिटिशर्स को बात बुरी नहीं लगेगी? बिल्कुल लगेगी। और एक टाइम ऐसा भी होता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी क्या होती है, करप्ट हो जाती है। तो करप्ट होने के कारण वो दोबारा से अपने राजा के पास जाती है कि भाई हमें पैसे दो, बैंक हमें, हमारे पास पैसे नहीं कंपनी चलाने को। तो ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए कुछ एक्ट्स लेकर आते हैं। ये एक्ट्स क्या होते हैं, ये एक तरीके से आप कह लो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो ईस्ट इंडिया कंपनी को फॉलो करने होते हैं। ठीक है, अब कंपनी रूल के अंडर हम यही सारी चीजें देखेंगे कि कौन-कौन से एक्ट्स आए। ये कंपनी रूल को हम कंसीडर करते हैं 1773 से लेकर 1858 तक। ऐसा क्यों कि 1600 में आई हुई कंपनी, उसको हम 1773 से कंपनी रूल को यहाँ पर एक्ट्स को ले रहे हैं, क्योंकि पहला एक्ट जो है वो आपका 1773 को आया। और यहाँ पर 1858 मैंने क्यों डाला है, क्योंकि आपका जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट होता है, जो कि आपका लास्ट एक्ट था 1858, उसके दौरान जो है कंपनी को खत्म कर दिया गया। जैसे ही कंपनी खत्म होती है तो रियल ब्रिटिशर्स, जिनको आप क्राउन रूल के नाम से भी जानते हो, उनका जो एक तरीके से कह लो कि टाइम जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो इनके जो एक्ट्स आते हैं 1858 से लेकर 1947 तक आते हैं। अब मैम ये एक्ट्स क्यों लेकर आ रहे हैं, क्योंकि ये अब भारत में एक तरीके से रूल करेंगे। अब भारत में रूल अगर करेंगे तो उसके लिए इनको भी एक तरीके से कोई ना कोई आ, मतलब कह लो कि आ, एक रूल्स एंड रेगुलेशंस रखने पड़ेंगे, उसके लिए ये मेजरली एक्ट्स आ रहे हैं, राइट। तो ये था आपका एक तरीके से ओवरव्यू कि ये चैप्टर जो है एसेंस क्या रखता है, क्या-क्या चीजें आप इस चैप्टर में समझोगे। अब हम सबसे पहले जो है वो कंप्लीट करने वाले हैं company rule. The company rule, इसके अंडर जो है आपके एक्ट आए वो सारे हम कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला जो आपका एक्ट आता है उस एक्ट का नाम है REGULATING ACT 1773। सबसे पहली बात आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो REGULATING ACT है ये बच्चा आपका आया कब, ये आपका आया 1773 को। अब इस एक्ट को करने से पहले सबसे पहले ये समझेंगे, कोई भी एक्ट अगर हम कर रहे हैं ना तो मैं आपको सिंपल, अ, भाषा में ये बात बता देती हूँ कि मैं आपको सिर्फ ये चीज़ कवर अप नहीं करवाऊंगी कि उस एक्ट में था क्या, मैं ये भी आपको बताऊंगी कि ये एक्ट आया क्यों, क्या इसके फैक्टर्स थे। ठीक है, तो सबसे पहले हम कुछ फैक्टर्स कंसीडर करते हैं इस REGULATING ACT के कि ये REGULATING ACT भारत में आया क्यों, अ, क्यों इसको लाया गया, क्या इसके मेजर जो है कारण थे। देखो यहाँ पे मैंने जैसे आपको बताया कि, अ, 1757 में एक मेजर लड़ाई होती है, इस लड़ाई को आप बोलते हो battle of, battle of Plassey, right. अब इस बैटल ऑफ प्लासी में आप कह लो होता क्या है कि एक आपके सिरजुल्ला होते, सिरजुल्ला कौन है, ये आपके बंगाल के नवाब हैं, ठीक है। अब इनको इंग्लिश पर्सन जो है ईस्ट इंडिया कंपनी जो है आपकी हरा देती है, ओके। और उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी के जो आपके गवर्नर होते हैं वो आपके होते हैं रॉबर्ट क्लाइव।
ठीक है, अब वो करती क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है एक तरीके से सिजुल्ला को आ, कठपुतली बना देती है। कठपुतली का मतलब क्या है कि वो सिर्फ नाम का ही किंग होता है, बाकी सारे के सारे जो फैसले होते हैं वो ईस्ट इंडिया कंपनी लेती है। अब ऐसा क्यों, वो सीधा का सीधा पावर क्यों नहीं ले लेती, सीधा का सीधा खुद क्यों नहीं राजा बन जाती? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहती। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या है कि अगर आ, वो राजा होगी तो उसको जवाब देना पड़ेगा, वो जो भी करेगी। अब ईस्ट इंडिया कंपनी सारे डिसीजन लेती थी और जवाब लोगों को कौन देता था, सिदुल्ला। तो यहाँ पर कंपनी सबसे पहले as a new ruler refuse करती है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए, और साथ में वो लोगों को ये बताना भी नहीं चाहती है वो कितनी पावरफुल हो गई है, क्योंकि रियल ब्रिटिशर्स को बहुत बात बुरी लगेगी। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ ये होती है। तो एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है कि यहाँ पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा करप्ट होते हैं। करप्ट इन द सेंस आप कह लो कि वो अपना फ़ायदा ज़्यादा सोचते हैं, कंपनी का फ़ायदा कम सोचते हैं, प्राइवेट ट्रेड करते हैं, सारा का सारा पैसा अपनी जेबों में डालते हैं। अब ऐसा क्यों है कि वो सारा का सारा पैसा अपनी जेबों में डाल रहे हैं, उनको कंपनी में क्यों नहीं इंटरेस्ट है? तो इसका कॉन्सेप्ट आपको अपने ही देश में मिल जाएगा। जैसे आप लोगों को गवर्नमेंट जॉब जो है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। ऐसा क्यों है? क्यों रीज़न ये है कि गवर्नमेंट जॉब में हमें सिक्योरिटी मिलती है। इसी तरीके से जो ईस्ट इंडिया कंपनीज के एम्प्लॉयज़ होते हैं वो ज़्यादातर क्या करते हैं कि वो चाहते हैं कि वो अपने देश में वापस चले जाएं और वहाँ पर इन उनके लिए एक पोजीशन होती है जो उनको पैसे देकर मिल रही होती है। ये आपको पोजीशन बाद में अगले एक्ट में समझ में आएगी कि कौन सी पोजीशन वो लेना चाहते हैं। ठीक है, इसके लिए वो पैसे कलेक्ट करते हैं। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है वो काफ़ी ज़्यादा करप्ट हो जाती है और एक एक टाइम पे ऐसा आ जाता है कि ये बैंकरप्ट हो जाती है, इसके पास पैसे जो है वो आपके ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कंपनी जो है आपके जो है एक आप कह लो कि करप्ट हो गई, अपने पास पैसे ख़त्म हो गए। तो यहाँ पर एज अ रिजल्ट क्या होता है कि कंपनी के पास एक तरीके से फाइनेंशियल क्राइसिस जो है कंपनी को देखने पड़ते हैं। अब फाइनेंशियल क्राइसिस कंपनी को कब देखने पड़ते हैं? 1770 में। ठीक है, 1770 में कॉन्टिन्यूस एक तरीके से वॉर्स होने की वजह से एक्सपेंशन पॉलिसी मतलब एक्सपैंड करती है कंपनी जगह जगह, और साथ ही साथ कंपनी जो है काफ़ी ज़्यादा कह लो कि सैलरीज भी नहीं पे कर पाती, क्योंकि सारे के सारे प्राइवेट ट्रेड करते हैं, अपनी जेबों में पैसे डालते हैं, कंपनी में कोई एफर्ट्स नहीं लगाते। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि कंपनी जो है 1772 में, ठीक है, अप्रोच करती है लॉर्ड नॉर्थ को। लॉर्ड नॉर्थ कौन है? ये ब्रिटिशर्स की तरफ से हैं और रिक्वेस्ट करती है कि उन्हें एक तरीके से ब्रिटिश पार्लियामेंट में ये अपॉइंट होते हैं और इनको मतलब लॉर्ड नॉर्थ को बोलती है कि भाई हमें थोड़े से पैसे दो।
ठीक है, और जो आप पैसे दोगे वो ताकि हम कंपनी को चला सके। अब ब्रिटिशर्स ऑलरेडी ये बात जानते थे कि ये कंपनी जो है कितना गलत कर रही है, हम रियल ऑनर है बट ये इंडिया पे रूल कर रही है। तो ब्रिटिशर्स को इस बात की बहुत ज़्यादा जेलेसी थी, ठीक है। अब जेलेसी क्यों थी? क्योंकि कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ थे वो काफ़ी ज़्यादा जो है एक तरीके से अमीर होते जा रहे थे, ठीक है। वो इतने अमीर होते जा रहे थे कि वहाँ पर बैठे जो ऑफिशियल्स हैं वो ये बात देख रहे थे। इवनली जो कंपनी इंग्लैंड में जब वो इंग्लिश जो लोग आते थे उनको बोला जाता था नवा नेबोब्स नेब, नवाब्स नवाब्स बोला जाता था। नवाब्स का मतलब क्या है कि कर, करप्ट फॉर्म ऑफ नवाब होती है, ठीक है, एक तरीके से टाइटल दिया गया था उनको नेबोब्स एक तरीके से। तो यहाँ पे कंपनी को ये दिक्कत हो रही थी, तो कंपनी ने एक जो है अपना सिक्का खेला। सिक्का क्या खेला, उन्होंने ये बोला कि भाई हम आपको पैसे दे देंगे, ठीक है, I will give you loan, right, हम आपको पैसे जो है वो दे देंगे इतने, बट हम क्या करेंगे, एक हम इसके ऊपर चार परसेंट इंटरेस्ट लेंगे। दूसरी बात यह है कि आप जो भी हम, हम जो भी कहेंगे आपको मानना पड़ेगा, और बदले में हम आपको बताएँगे कि हम कुछ एक्ट्स पास करेंगे, उसके अकॉर्डिंगली आपको चलना पड़ेगा, साथ साथ आपके थोड़े कंपनी के शेयर्स भी हमारे होते हैं। तो ये उन्होंने कंडीशन रख दी। अब कंपनी ऑलरेडी फाइनेंशियल क्राइसिस में थी, कंपनी ने कर लिया एग्री। तो इसी के दौरान ये पहला एक्ट जो है आपका, बिल जो है आपका अठारह मई, एटीन्थ मई 1773 को REGULATING ACT जो बिल है वो आपका पास हो जाता है। अब आपको एक बात समझ में आ गई, जब भी कोई बिल पास होता है ना तो उसके बाद उसको बिल नहीं बोला जाता, उसके बाद उसको हम क्या बोलते हैं, एक्ट बोलते हैं। तो यहाँ पर जो REGULATING ACT है ये आपका आया कब, 1773 को। तो REGULATING ACT 1773 आपका पास हुआ। अब इसमें क्या है कि पेपर में पूछा जाता है कि सबसे पहले जो है REGULATING ACT क्या है, इसमें क्या हुआ। अब देखो बहुत ध्यान से इस, इस चीज़ को समझना कि एक कंपनी है, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी, और ये ब्रिटिशर्स हैं। अब ब्रिटिशर्स को ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट्रोल करना है तो वो कैसे करेगी, वो उनके जितने भी जो काम वो कर रहे हैं वहां पर अपने पर्सन्स बिठाएगी, बस यही काम अब ये सारे एक्ट्स में किया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात आ, हम समझते हैं कि REGULATING ACT जो है इस एक्ट में होता क्या है। देखो ये एक्ट जो है फर्स्ट स्टेप होता है, सबसे पहले first step taken by the taken by the British government, British government, ठीक है, क्या करने के लिए, to control, to control and regulate, to control and regulate the affairs of East India Company. मतलब क्या है कि पहले ना, अ, मतलब एक तरीके से, अ, मतलब ब्रिटिशर्स, अ, कुछ कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर रही है भारत में, बट अब ये पहली बार हो, पहली बार होगा कि वो कंट्रोल करेगी। अब देखते हैं कि भाई कैसे कंट्रोल करेगी। सबसे पहले इसके कुछ फीचर्स, अ, किए गए कि इसमें क्या-क्या चीज़ की गई। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट इंट्रोड्यूस की गई, इसका नाम था गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। अब आपको पता है कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल ही क्यों बनाया गया, क्योंकि बंगाल जो है वो प्रेसिडेंशियल एरिया था ब्रिटिशर्स का, राइट। और यहाँ पर उसकी मदद के लिए 4 एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स भी रखे गए। एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स का मतलब क्या है कि जो आपके गवर्नर जनरल को एक तरीके से कह लीजिए असिस्ट करेंगे। अब पहले governor general, first governor general कौन बने, उनका नाम था लॉर्ड वॉरेन हास्टिंग्स, राइट। कौन थे? Lord Warren Hastings. सेकेंडली 4 एग्जीक्यूटिव मेंबर्स बने इनको असिस्ट करने के लिए। चलो ये बात हो गई। दूसरा यहाँ पर क्या किया गया, दूसरा मेजर पॉइंट यहाँ पर चेंजेस किए गए कि एक सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस्टेब्लिश की गई। अब ये जो सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश की गई वो कहाँ पर की गई, कलकत्ता में, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश की गई कलकत्ता में और ये आपका 1774 के करीब इसको किया गया। इसमें एक चीफ जस्टिस था, राइट, और आपके 3 अदर जजेस थे। साथ ही साथ इसमें एक और चीज कहा गया कि भाई अब आप कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग हैं जो वहां पर काम कर रहे हैं वो प्राइवेट ट्रेड नहीं कर सकते भाई, क्योंकि प्राइवेट ट्रेड करेंगे तो फिर कंपनी डूब जाएगी, फिर सारे पैसे जाएंगे। साथ ही साथ आप ना तो ब्राइब ले सकते हो कोई भी कंपनी का मेंबर, और ना ही कोई गिफ्ट लिया जा सकता है किसी से, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें जो है कंपनी को बोल दी गई। बट इसमें भी बहुत सारी चीजें जो हैं हमें देखने को मिली। इवनली यहाँ पर, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करना चाह रही थी कि एक तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी की जो भी वो, अ, काम कर रही थी उसको रोकना चाह रही थी, क्योंकि उसने गवर्नर जनरल को इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। यहाँ पे एक और चीज़ की गई, जो गवर्नर जनरल आपके बॉम्बे, मद्रास इसके बनाए गए ना, इनको एज अ सबॉर्डिनेट बोल दिया गया आपके कह लीजिए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के। सबॉर्डिनेट का मतलब क्या होता है, जो आपके नीचे काम करता है, राइट। अब इसके साथ साथ क्या हुआ कि यहाँ पर ना एक प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम क्या आई, जैसे मैंने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने क्या किया, एक तो आपकी गवर्नर जनरल की पोस्ट को इंट्रोड्यूस किया, एक आपका सुप्रीम कोर्ट की पोस्ट को इंट्रोड्यूस किया गया।
बट दोनों में डिफरेंट डिफरेंट नहीं, डिफरेंस नहीं बताया। डिफरेंस का मतलब क्या है कि यहाँ पर ये चीज नहीं बताई कि गवर्नर जनरल क्या करेगा, ओके, और सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी, पावर्स नहीं डिफ्रेंशिएट की। अब कोई भी डिसीजन लेना होता था दोनों में यहाँ पर लड़ाई हो जाती थी भाई, किसी को पता ही नहीं होता था कि सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी भाई, गवर्नर जनरल कहाँ पे काम करेगा। तो ये प्रॉब्लम हमें REGULATING ACT में देखने को मिली, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से आ, कह लो कि गवर्नर जनरल को ये नहीं बताया गया। एक तो जो वर्किंग थी, working of governor general, governor general in council proved most inefficient. क्यों? क्योंकि जो उसको चार मेंबर्स रखे थे ना, वो भी एक तरीके से ऐसे ही थे, कोई ज़्यादा उनका आउटपुट नहीं निकल रहा था, और ना ही कंपनी ने ये डिफाइन किया ब्रिटिशर्स ने कि गवर्नर जनरल इन काउंसिल क्या करेगा और सुप्रीम कोर्ट की पावर क्या करेगी। तो यहाँ पर इस चीज़ को सुधारने के लिए एक एक्ट अगेन आया। इस एक्ट का नाम दिया गया amending act of 1781, right, amending act of 1781। हाँ जी भाई, इस एक्ट में क्या चीज़ हुई, इस एक्ट को समझते हैं। इस एक्ट में देखो बेसिकली सबसे पहले तो क्या किया गया कि इस एक्ट को कई बार हम सेटलमेंट एक्ट भी बोलते हैं, अगर दोनों लिखा जाए तो कंफ्यूज मत होना, सेटलमेंट एक्ट ऑफ 1781। इसने क्या किया कि जो भी आपके REGULATING ACT में कह लो कमियां थी उसको दूर किया, सुप्रीम कोर्ट की जो आपकी पावर्स थी उसको डिफाइन किया, गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल्स की उसकी पावर को डिफाइन किया। कैसे? गवर्नर जनरल जो एडमिनिस्ट्रेशन पर देखेगा, सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी की पावर देखेगी, जो आज भी सुप्रीम कोर्ट देख रही है, जो जस्टिस की बातें देखेगी, ठीक है। ये मेजर इस चीज एक्ट में किया गया। अब इससे ज्यादा इसमें कोई ऐसी खास आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बहुत है इतना। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो आपका एक्ट आया उस एक्ट का नाम था PITT'S INDIA ACT 1784, PITT'S INDIA ACT 1784, right. अब PITT'S INDIA ACT 1784 में क्या हुआ कि इस एक्ट में सबसे पहले इस एक्ट को जो है किसने आपका इंट्रोड्यूस किया, विलियम पिट्स नाम के, विलियम पिट्स ने ये जो इंट्रोड्यूस किया इंडिया बिल, और इसको बाद में बोला गया Pitt's India act. That is why उनके नाम से ही ये एक्ट बना। इसने क्या किया कि सबसे पहले कुछ जो कमजोरियां थी REGULATING ACT की उसको रिमूव किया, और कंपनी का जो एडमिनिस्ट्रेशन था इंडिया में वो आपका सुप्रीम पावर के कंट्रोल में लेकर आया ब्रिटिश पार्लियामेंट के, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट REGULATING ACT के दौरान पूरी तरीके से नहीं कर पा रही थी। तो यहाँ पर इसने क्या किया, सबसे पहले तो रिमूव किया weakness of the REGULATING ACT and bring companies administration in India, right? तो किसके अंडर वो लेकर आए? Under the supreme control of British Parliament, right? अब कुछ समझते हैं कि इसमें, अ, क्या-क्या ऐसे फीचर्स रखे गए और क्या चीज़ें जो हैं आपकी हुई। सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ फीचर्स समझते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको इसकी एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगी कि एक्चुअली में हुआ क्या है ना। तो यहाँ पर, अ, इसको समझने के लिए ना हमें कुछ थोड़ा सा बैक जाना पड़ेगा। मतलब क्या है कि आपको थोड़ा सा ब्रिटिश पार्लियामेंट के बारे में समझना पड़ेगा और साथ ही साथ ये समझना पड़ेगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को पहले ब्रिटिश पार्लियामेंट कैसे कंट्रोल करती थी। अब देखो, हमने जो है आपका REGULATING ACT को समझा है ना, तो REGULATING ACT में और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी हुई थी। इसको समझने के लिए, पिट्स इंडिया एक्ट को समझने के लिए इसका समझना बहुत बहुत ज़रूरी है। तो ये आपको indian polity की laxmikanth की बुक में नहीं मिलेगा, और ये बेसिकली हिस्ट्री का कह लो या थोड़ा सा और ब्रॉड जाके है, ताकि आपको पिट्स इंडिया एक्ट जो है वो समझ में आ सके। अब REGULATING ACT में दो तीन चीज़ें और हुई थी। उन्होंने क्या किया कि एक प्रोविजंस बनाई, provisions related to company government, companies government in Britain, right. एक उन्होंने बनाई provisions related to companies government in India, right. आप लोगों ने जो समझी कंपनी गवर्नमेंट प्रोविजंस जो हैं वो इंडिया की समझी कि गवर्नर जनरल जो है इंट्रोड्यूस हुआ, फोर एग्जीक्यूटिव काउंसिल इंट्रोड्यूस हुई, है ना। बट आपने ये नहीं समझा कि ब्रिटेन में भी कुछ चेंजेस जो हैं वो हुए थे REGULATING ACT के दौरान। अब क्या हुआ इस चीज़ को समझते हैं। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड सबसे पहले समझते हैं कि पहले जब ईस्ट इंडिया कंपनी को इंट्रोड्यूस किया गया था उस वक्त क्या हुआ था। कंपनी का जो एडमिनिस्ट्रेशन था, कंपनीज एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन जो था वो देखा जाता था दो इंस्टीट्यूशंस के द्वारा। एक होता था कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स, जिनको हम सीधा सीओपी के नाम से बोल सकते हैं, ठीक है। एक आपका आप कह लो थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, जिसको आप सीओडी के नाम से बोल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या था कि जो आपके कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स होते थे वो टोटल आप कह लो 24 डायरेक्टर्स जो हैं आपके बनते थे, ओके। और यहाँ पर अगर आप बात करते हो कि ये इलेक्टेड होते थे शेयर होल्डर्स के द्वारा, मतलब शेयर होल्डर्स मतलब इनको इलेक्ट कौन करता था, ये जो 24 डायरेक्टर्स थे सीओडी के, ये डायरेक्ट आपके इनको इलेक्ट करते थे सीओपी, यानी कि कोर्ट ऑफ प्रॉपर्टी राइटर्स, इनके द्वारा ये 24 डायरेक्टर्स जो हैं इलेक्ट होते थे। अब सीओपी बनने के लिए आपको क्या करना पड़ता था, यानी कि वहाँ के लोगों को 500 पाउंड्स देने पड़ते थे शेयर होल्डर बनने के लिए, ओके। अब सीओपी करती क्या थी, पहले तो वोट करती थी। वोट करने पर आ, वोट कैसे करती थी, मतलब शेयर होल्डर को 100 पाउंड्स देने पड़ते थे, और यहाँ पर वोट करने के बाद एज अ सीओडी डायरेक्टर जो है, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होता था उसको एज अ इलेक्ट कर लिया जाता था। ये पूरा प्रोसीजर जो है वो चलता था। अब सीओडी और सीओपी, सीओडी करती क्या थी, कंपनी का सारा का सारा काम देखती होती थी। तो यहाँ पर मेन जो ऊपर उसके हेड होते थे कंपनी के, ईस्ट इंडिया कंपनी के, वो आपके सीओडी होते थे।
तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो सीओडी थी, यानी कि पोस्ट ऑफ डायरेक्टर जो थी, वो हाईली एक तरीके से एम्पल अपॉर्चुनिटी होती थी उन लोगों के लिए जिनके पास पैसे होते थे, है ना। अब यहाँ पर जो मेनी सर्वेंट्स जो होते थे, जैसे मैंने आपको बताया कि ईस्ट इंडिया कंपनी के वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाते थे किस चीज़ के लिए, यहाँ पर पोस्ट लेने के लिए, ताकि वो अपने इंग्लैंड में अपने लोगों के पास रह सके। ओके, तो यहाँ पर मेनी सर्वेंट्स जो हैं वो अपनी वेल्थ जो है इंडिया से लेकर आते थे और अपना यहाँ पर अपनी पोजीशन जो है जमा लेते थे। तो REGULATING ACT ने इस चीज़ को चेंज किया। REGULATING ACT ने क्या किया कि यहाँ पर इशू को एड्रेस करते हुए जो कोर्ट ऑफ प्रॉपर्टी राइटर्स के लिए जहाँ पर 500 पाउंड्स चाहिए थे, वहाँ पर इसको बढ़ाकर 1000 पाउंड्स कर दिया गया, राइट। साथ ही साथ जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के लिए जहाँ पे 100 पाउंड्स चाहिए सिर्फ, कोर्ट ऑफ यहाँ पे मेरे ख्याल 1000 पाउंड्स होना चाहिए था, चलो कोर्ट ऑफ जितने भी थे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के लिए यहाँ पर उन्होंने रख दिए कम से कम 2000 पाउंड्स, ये उन्होंने रेज कर दिया। तो ये अब इजी टास्क नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से एक और चीज़ की गई कि डायरेक्ट पार्लियामेंट्री कंट्रोल जो है सीओडी का फर्स्ट टाइम जो है आपका दिया गया, मतलब एक तरीके से कंट्रोल जो है आपका सीओडी पे किया गया। अब यहाँ पे अगर गवर्नमेंट के बारे में बात करो कि मोस्ट सीरियस, जो इंडिया में क्या था कि कंपनी जो थी वो एक तरीके से करप्ट थी, तो यहाँ पर इंग्लैंड में, अ, मतलब इंग्लैंड के लोगों ने किया क्या कि वहाँ पे प्राइवेट ट्रेड वगैरह सारा बंद कर दिया। ये सारी चीज़ें आपकी REGULATING ACT के दौरान जो है हुई। अब समझते हैं हम PITT'S INDIA ACT को। अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि PITT'S INDIA ACT जो था वो क्या था। देखो PITT'S INDIA ACT में सबसे पहला फीचर जो है आपका रखा गया, इसने क्या किया, आपका डिस्टिंग्विश किया, डिस्टिंग्विश किया, ठीक है, दो फंक्शंस के बीच में। कौन कौन से, एक तो आपके कमर्शियल फंक्शंस, राइट, और एक आपके प्राइ-, पॉलिटिकल फंक्शंस। अब यहाँ पे कमर्शियल का मतलब क्या होता है, जो पैसे से रिलेटेड होते हैं। पॉलिटिकल का मतलब क्या होता है, जो आप कह लो कि, अ, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड होते हैं, है ना। तो इसको हम समझते हैं कि किस तरीके से उन्होंने आपके, अ, अलग किया। एक्सप्लेनेशन मैं इसकी आपको पूरी बाकायदा देती हूँ कि कैसे ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी हुई।
तो जो सीओडी थी, यानी कि जहाँ पे अभी हमने समझा ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स थे, ये क्या करते थे, ये मैनेज करते थे आपके कह लो एक तरीके से आपके कमर्शियल अफेयर्स। जितने भी आपके कमर्शियल अफेयर्स होंगे ये किसके द्वारा मैनेज किए जाएँगे, ये सारे के सारे आपके कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा कि क्या रेवेन्यू रहेगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। बट जो पॉलिटिकल अफेयर्स थे, पहले पॉलिटिकल अफेयर्स भी सीओडी के द्वारा मैनेज किए जाते थे, बट अब ऐसा नहीं होगा। अब पॉलिटिकल अफेयर्स के लिए आपका एक नई बॉडी को इंट्रोड्यूस किया गया, न्यू बॉडी को इंट्रोड्यूस किया गया। इस बॉडी का नाम रखा गया बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो यही आपका नया सेकंड फीचर है कि it allowed the court of directors to manage the commercial affairs but created a new body that is called as a board of control, right. तो यहाँ पर ऐसे हम बोलते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट में इस्टेब्लिश की गई, इस्टेब्लिश्ड की गई ड्यूल गवर्नमेंट। ड्यूल गवर्नमेंट का मतलब क्या है कि यहाँ पे एक बॉडी बनाई गई कमर्शियल अफेयर्स को मैनेज करने के लिए और एक बॉडी बनाई गई पॉलिटिकल अफेयर्स को मैनेज करने के लिए, राइट। तो ये सारी चीज़ें हुई। अब बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो है इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं ताकि आपको इसके बारे में भी नॉलेज हो जाए। देखो बोर्ड ऑफ कंट्रोल ये जो थी अपॉइंटेड किए जाते थे किसके द्वारा, इसमें जो मेंबर्स होते थे किंग के द्वारा, ठीक है। इसमें बोर्ड ऑफ कंट्रोल में टोटल आप कह लो छह मेंबर्स होते थे। एक होता था chancellor of exchequer, secretary of state और चार प्राइवेट काउंसलर। और इनका एम होता था कंपनी के जितने भी पावर हैं और जो भी अप्रूवल देना कि कैसे वो करेंगे काम, ये सारी चीज़ें पॉलिटिकल वे में, नॉट इन अ रेवेन्यू। वो सारे जो थे रेवेन्यू वगैरह के वो आपके कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो दिखते थे। ओके, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो है आपकी पीछे हुई। इसी तरीके से इस एक्ट ने एक और चीज़ की कि आप कह लो कि यहाँ पर ये जो एक्ट था इसने सिविल एंड मिलिट्री गवर्नमेंट जो है कंपनी की वो एक तरीके से सबॉर्डिनेट बना दी थी गवर्नमेंट ऑफ इंग्लैंड के। मतलब क्या है, अब देखो यहाँ पर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दिया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी बना दिया गया। तो मतलब क्या है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है अब उसके हाथ में कुछ नहीं रहा ना, दोनों के दोनों से ले लिए गए और उनके ऊपर एक रूलर रख दिया गया जिनको उनको फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी कह लो उसके सिविल और मिलिट्री गवर्नमेंट दोनों की दोनों एक तरीके से सबॉर्डिनेट हो गई, सबॉर्डिनेट हो गई किसके, ब्रिटिशर्स के, जो आप, आपके इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। और इसमें क्या चीज़ चेंज की गई, जैसे एक तो जो हमने मेंबर्स रखे थे, फोर मेंबर्स रखे थे REGULATING ACT में, अब इस मेंबर्स को रिड्यूस कर दिया गया, थ्री मेंबर्स रखा गया, ठीक है। और ये जो है गवर्नर जनरल को असिस्ट करने के लिए, ठीक है। सो दैट इसलिए ऐसा क्यों किया गया, चार से तीन क्यों किया गया, क्योंकि इवन अगर एक मेंबर नहीं भी मानता काउंसिल्स में से, तो दो आपके अगर, अ, गवर्नर जनरल को सपोर्ट करेंगे तो उस डिसीजन को लिया जा सकता है। पहले टाई हो जाता था, चार होते थे, दो अगेंस्ट बोलते थे, दो अगेंस्ट बोलते थे, तो उसमें कंफ्यूजन पैदा होती थी, इसलिए तीन मेंबर्स रख दिए गए। ओके, नेक्स्ट, अ, बेसिकली यहाँ पर सिग्निफिकेंस इस एक्ट का क्या हुआ, इस एक्ट का सिग्निफिकेंस ये हुआ कि एक तरीके से ब्रिटिशर्स का जो आपका कंट्रोल है वो आपका और अच्छे से ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ऊपर आया, राइट। तो ये आपका मेजरली PITT'S INDIA ACT था कि PITT'S INDIA ACT में सबसे पहले मैंने आपको बोला क्या हुआ कि कमर्शियल और आपके पॉलिटिकल अफेयर्स को चेंज किया गया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल लाई गई, और साथ ही में इसीलिए इसको एक तरीके से ज़्यादा बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या थी ये मैंने आपको समझा दिया, सीओडी क्या थी और सीओपी क्या थी, control court of property writers क्या थे। आई होप आपको यहाँ पे PITT'S INDIA ACT बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ओके, तो अभी हमने दो एक्ट्स पढ़े हैं, one is REGULATING ACT, second हमने पढ़ा PITT'S INDIA ACT। अब हम थर्ड एक्ट करने वाले हैं। इस एक्ट का नेम है एक्ट ऑफ 1786। नॉट इतना ज़्यादा ये पूछा नहीं जाता है, बट एज अ क्रोनोलॉजी की वे से मैं चल रही हूँ तो मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगी। 1786 में ऐसा क्या हुआ, जो पिट्स मूव था बिल, मतलब एक तरीके से, आ, आपका इन ऑर्डर जो कॉर्नवालिस थे, ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल थे, आ, मतलब ये चाहते थे कि जो गवर्नर जनरल है और कमांडर इन चीफ ये दोनों की पावर ले। ओके, तो यहाँ पे ना 1786 में सबसे पहले देखो होता क्या है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस इनको अपॉइंट किया जाता है as a governor general of Bengal, ठीक है। बट उन्होंने दो पोस्ट की जो ही place two demands to accept the post. कौन कौन सी, एक he should be given a power to override the decision of his council. मतलब क्या है कि काउंसिल अगर तीन काउंसिल मेंबर्स हैं, अगर वो अगेंस्ट भी हैं तो वो ओवरराइड कर सके उनकी बातों को कुछ स्पेशल केसेस में। दूसरा, उनको कमांडर इन चीफ की भी दी जाए। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि, अ, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो है 1786 में कौन थे। दूसरी बात, क्या दो शर्तें जो है वो रखी गई थी। पहली शर्त, he should be given power to overwrite to just a second to overwrite right the decision of his council of his council in special cases, right? Second, उन्होंने क्या चीज की मांग की? He would also be in be in the commander in chief. ठीक है, तो 1786 में ये दोनों प्रोविजंस को माना गया और एज आ उनको गवर्नर जनरल की पोस्ट पे इंट्रोड्यूस किया गया। ये आपका एक्ट था 1786 का, राइट। सो, अब बेसिकली हम नेक्स्ट एक्ट करने वाले हैं। उस एक्ट का आपका नाम है चार्टर्ड एक्ट, चार्टर्ड एक्ट 1793, राइट। अब चार्टर्ड एक्ट 1793 के बारे में सबसे पहले कुछ समझते हैं। इसने क्या किया कि इसने कंपनी के जो एक्सक्लूसिव ट्रेड प्रिविलेजेस होते हैं वो 20 साल के लिए बढ़ा दिए। अब आप ये चीज़ नोटिस करना, हर साल जो आपका एक्ट आएगा वो हर 20 साल के बाद आएगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या किया, extended the, extended the company's exclusive privileges of trade for further period of 20 years, right? Secondly, uh, क्या चीज़ और की, uh, इस एक्ट ने एक लॉ भी बनाया related to rights of property and persons and property, आप लिखिए पर्सन्स एंड प्रॉपर्टी, जिसमें क्या लिखा कि ये जो आपके पर्सन्स एंड प्रॉपर्टी हैं राइट, वो प्रिंटेड होंगे, ठीक है, और उन्हें ट्रांसलेट किया जाएगा, ट्रांसलेशन जो है की जाएगी in Indian languages, in Indian languages, right, so that जो पीपल हैं वो अपने राइट्स इम्यूनिटीज के बारे में जाने।
ठीक है, तो यहाँ पर पहली बार इस, इस एक्ट ने क्या किया, एक तरीके से कह लो फाउंडेशन रखी किस चीज की, of governance, of governance based on written laws in British India. तो यहाँ पे पहली बार रिटन लॉज के बारे में किस एक्ट में बात की गई है, ये ब्रिटिश इंडिया के, ये आपके एक्ट है चार्टर्ड एक्ट 1793 में। चलो ये बात होगी। और इस एक्ट ने क्या किया, इस एक्ट ने जितने भी आगे आने वाले गवर्नर जनरल थे, ठीक है, उनको पावर दी, वही ओवरराइडिंग की पावर, अ, कह लो गवर्नर जनरल के कौंसिल्स की। तो यहाँ पर ओवरराइडिंग पावर दी, राइट। ओवरराइडिंग की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक हो गए, let's change, overriding power given to Lord Cornwallis, right, over his council, right, और आगे आने वाले जितने भी फ्यूचर जनरल्स थे। तो ज़्यादा कंट्रोल मिला गवर्नर जनरल को, आपकी एक तरीके से मोर पावर मिली कंट्रोल करने के लिए। और यहाँ पे ट्रेड मोनोपोली भी मैंने आपको बता दिया। कमांडर इन चीफ, एक और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आया कि इट प्रोवाइडेड दैट जो कमांडर इन चीफ होगा, ठीक है, was not to be a member of the governor general council unless he was so appointed. मतलब उसको मेंबर नहीं होना पड़ेगा जब तक उसको एज अ अपॉइंट नहीं किया जाता। तो यहाँ पे एक तरीके से, अ, कह लो कि ये सारी चीज़ें जो है इस एक्ट में मेजरली हुई, जो आपके एग्जाम के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपका नेक्स्ट एक्ट आता है वो अगले 20 साल के बाद आएगा, क्योंकि ट्रेड मोनोपोली जो है आपकी 20 साल के लिए कर दी गई। अब ये जो एक्ट था, इस एक्ट का नाम था चार्टर्ड एक्ट 1813, है ना। अब चार्टर्ड एक्ट 1813 क्या था, कहता है 1813 में जो कंपनी की टेरिटरीज थी इंडिया में वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर चुकी थी। तो यहाँ पर कंपनी के लिए एक दिक्कत आ रही थी कि वो फंक्शन कर रही थी एज अ कमर्शियल और पॉलिटिकल, मतलब दोनों फंक्शंस वो आपके मैनेज कर रही थी। तो ये उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो रहा था। तो इसके लिए कुछ ऐसी मेन प्रोविजंस आई, अ, चार्टर्ड एक्ट 1813 में, जिसमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया। तो मैंने क्या बोला, मैंने सिंपल सी बात आपको ये बोली कि जब आपका बाय 1813 the companies territories in India had greatly expanded and it was nearly impossible for the company to function both as commercial as well as political entity, right? तो यहाँ पे क्या-क्या मेन प्रोविजंस लाई गई, सबसे पहले बात करते हैं main provisions of this act, क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर चेंज की गई। अगेन यहाँ पर जो कंपनी का चार्टर्ड है, मतलब कंपनी का जो कॉन्ट्रैक्ट है चार्टर्ड, इसको एक्सटेंड किया गया 20 साल के लिए। भाई अगले 20 साल तक तो हम जो इस प्रोविजन एक्ट में लिखेंगे आपको फॉलो करना होगा। अब यहाँ पर कंपनी की जो मोनोपोली है, monopoly of trade, what do you mean by monopoly? Monopoly एक तरीके का ऐसा कह लो इकोनॉमिक सिस्टम है जिसमें सिर्फ एक ही कंपनी जो है वो काम करती है। अब इंडिया में सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिशर्स की ओर से ट्रेड करने के लिए चार्टर मिला था, अब उसको ख़त्म कर दिया गया। अब कोई भी और भी कंपनी आकर ब्रिटिशर्स की या कह लो मोनोपोली जो है वो कर सकती है, मतलब काम मोनोपोली कह रही सॉरी काम ट्रेड वगैरह कर सकती है। अब यहाँ पर बट एक चीज़ थी, जो मोनोपोली तो ख़त्म की गई इंडिया में ट्रेड करने की, बट एक मोनोपोली नहीं की गई, जो ट्रेड होता था आपका टी का, चाय का ट्रेड वो करते थे आपके चाइना के साथ, उसको रिटेन्ड किया गया। तो रिटेन्ड, यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है कि मोनोपोली जो है इंडिया की ट्रेड की ख़त्म की गई वो किस एक्ट में की गई ईस्ट इंडिया कंपनी की। तो retained its monopoly in tea trade and trade with China, right. तो यहाँ पे, अ, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हुई कि इस एक्ट ने एक तरीके से एक्सप्लिसिटली, मतलब पूरा डायरेक्टली नहीं, अ, क्राउन को जो है एक, अ, रूलर बना दिया, है ना। जितनी भी कंपनी की टेरिटरीज जो थी, जो कंपनी ने एक्वायर्ड की थी, अब क्राउन एक तरीके से रूलर, क्राउन कौन है? रियल ब्रिटिशर्स।
और यहाँ पर एक तरीके से ये भी चीज़ अलाउ की गई कि जो मिशनरीज थे वो मतलब ब्रिटिशर्स के, मतलब ब्रिटिशर्स की तरफ से जो लोग थे वो इंडिया में आए, सेटल हों। और यहाँ पर ईयरली उनको मतलब ये भी बोला गया कि इंडिया में कह लो कि जो है एक लाख का फंड दिया जाएगा किस चीज़ के लिए, ताकि लिटरेचर, आपका साइंस हो गया, इन सब्जेक्ट्स को, इंडियन सब्जेक्ट्स को इंक्लूड, इंडियन सब्जेक्ट्स में इंक्लूड किया जाए। तो यहाँ पर एक तरीके से वेस्टर्न एजुकेशन की बात की गई कि वेस्टर्न एजुकेशन जो है ब्रिटिश टेरिटरीज इन इंडिया में लाई जाएंगी। ये सारी चीज़ें इस एक्ट में हुई। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या बोला कि इस एक्ट ने एक तरीके से एक्सप्लिसिटली डिक्लेयर्ड कर दिया द सॉवरेनिटी का मतलब समझते हो, सॉवरेनिटी मतलब कस्टमर ही हमारा किंग है ना, तो यहाँ पे सॉवरन मतलब क्राउन अब आगे है किससे, ईस्ट इंडिया कंपनी से। Crown over the territories acquired by the company, है ना। दूसरी बात यहाँ पे और क्या चीज की गई, secondly it allowed missionaries to go to India, also allowed them, allowed them to settle there under a license. और यहाँ पे मॉडर्न एजुकेशन को भी भारत में लाया गया। मॉडर्न एजुकेशन, मॉडर्न एजुकेशन की भी बात की गई, कैसे की गई, क्योंकि ईयरली फंड जो है यहाँ पे दिया गया वन लाख रुपीस का, राइट, किस लिए, for promotion of literature and science among Indian subjects. ठीक है, ये सारी चीजें इस एक्ट में हुई। पहला, मोनोपोली खत्म की गई, रिटेन किया गया टीके मोनोपोली को एक्सप्लिसिटली, अब क्राउन मेजर रूलर था। तीसरा, मिशनरीज को अलाउड किया गया, क्रिश्चियन मिशनरीज जो होते हैं कि वो आए भाई इंडिया में और पीपल को इनलाइटेंट करें, स्प्रेड किया वेस्टर्न एजुकेशन को, और लोकल गवर्नमेंट्स जो इंडिया थे उनको बोला गया कि भाई आप टैक्सेस भी इम्पोज करो पर्सन्स के ऊपर, और they could also punish the person जो आपके टैक्सेस को पे नहीं कर रहा है। ध्यान से सुनिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पर ऑथराइज्ड किया गया, ऑथराइज्ड किया गया जो लोकल गवर्नमेंट्स होती हैं कि भाई आप पीपल से टैक्स लो, अगर कोई पीपल टैक्स नहीं दे रहा तो आप उनको पनिश भी कर सकते हो। ये सारी चीजें इस एक्ट में बात की गई। अब आप अगर देखोगे कंपनी का रूल हमने स्टार्ट किया था 1773 से, कंपनी का रूल खत्म होना है 1858 के एक्ट में, और अभी हम कहाँ पर किस एक्ट की बात कर रहे हैं, हम 1813 के एक्ट की बात कर रहे हैं, राइट। एक एक्ट आपका और आएगा 1833 एक्ट, फिर आपका आएगा 1853 एक्ट। ये आपके दो एक्ट और रहते हैं, फिर उसके बाद हम 1858 का एक्ट करेंगे और कंपनी का रूल यहाँ पर खत्म हो जाएगा। फिर आपका चलेगा जो आपका होता है द क्राउन रूल, राइट। तो अब आपका नेक्स्ट जो एक्ट है उस एक्ट का नाम है चार्टर्ड, चार्टर्ड एक्ट 1833। इस एक्ट को समझने के लिए कुछ टाइम पीरियड समझते हैं। अब टाइम पीरियड जो है वो 1700 से आप कह लो 18वीं ईस्वी में आ गया, यानी कि 19वीं आ गई एक तरीके से। तो इस टाइम हो क्या रहा था, लास्ट के जो 20 इयर्स थे ना, जो पिछले एक्ट से अब के एक्ट में बहुत सारी चीज़ें जो हैं, चेंजेस जो हैं वो आने लग गए थे। मतलब क्या है कि इंग्लैंड में भी बहुत चेंजेस आए और इंडिया में भी। ऐसे क्या चेंजेस आए, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का मतलब क्या है कि अगर आप भारत की पहली ट्रेन देखोगे ना 1853 में चल पड़ी थी, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के कारण ही चली थी। मतलब क्या है कि मशीनों का आना शुरू हो गया था, तो इससे बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो चेंज हुई आपकी। कॉटन टेक्सटाइल्स बननी शुरू हो गई, कॉटन टेक्सटाइल आई, फैक्ट्री मेड गुड्स आनी शुरू हो गई। तो यहाँ पर जो इंग्लिश पर्सन्स थे, जो इंग्लिश लोग थे, वो न्यू मार्केट्स तलाश कर रहे थे इन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए, looking for new export markets, right, new export markets आप कह लीजिए। तो 1830 के करीब, अ, हुआ क्या कि यहाँ पर जो है एक तरीके से एक रिफॉर्म एक्ट 1832 का पास हुआ। चलो वो तो आपके लिए ज़रूरी नहीं है, हम सीधा इसी पे चलते हैं कि चार्टर्ड एक्ट जो है 1833 में ऐसा क्या हुआ। सबसे पहले यहाँ पर जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की पोस्ट थी इंट्रोड्यूस की गई थी ना, जो REGULATING ACT में, उसको चेंज करके गवर्नर जनरल इंडिया की पोस्ट को इंट्रोड्यूस किया गया। और पहले यहाँ पर जो आपके बने वो कौन बने, लॉर्ड विलियम बेंटिक, राइट। इनको सारी की सारी सिविल एंड मिलिट्री पावर्स जो हैं आपकी दे दी गई। और साथ ही साथ जो है गवर्नर जनरल ऑफ बॉम्बे और मद्रास थी, उनकी पावर्स उनसे थोड़ी सी ले ली गई। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास सारी एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव पावर्स थी। ओके, तो यहाँ पर एक और चीज़ की गई कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी की, ईस्ट इंडिया कंपनी की एज जो कमर्शियल बॉडी है, कमर्शियल बॉडी मतलब कि वो ट्रेड वगैरह करेगी ना, उसको ख़त्म कर दिया गया। मतलब कि अब आप ट्रेड नहीं कर सकते भाई, अब आप सिर्फ के सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी रहोगे। तो किस एक्ट के दौरान जो है ये चीज़ हुई, आपकी चार्टर्ड एक्ट 1833 के तरफ। और चार्टर्ड एक्ट 1833 में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी हुई, वो ये हुई कि चार्टर्ड एक्ट 1833 ने अटेम्प्ट किया एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करने के लिए। कौन सा सिस्टम भाई? Open competition for selection of civil servants. और स्टेटेड दैट कि जो इंडियंस हैं should not be divided in a official way, but उनको एज अ ऑफिस एम्प्लॉयमेंट मतलब ले लिया जाएगा एक तरीके से। बट एक चीज़ समझो, यहाँ पे आपके माइंड में पता नहीं ये क्वेश्चन आया होगा या नहीं, जब मैंने पढ़ा था तो मेरे माइंड में ज़रूर क्वेश्चन आया था। जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिशर्स के अंडर काम करती है, राइट, तो उनको वो सीधा क्यों नहीं निकाल देते, वो इतने सारे एक्ट्स क्यों लेकर आ रहे थे, सोचने वाली बात है ना। तो ये कारण, ये इसका आंसर आपको यहाँ पर मिलता है। एक्चुअली होता क्या है कि ईस्ट इंडिया कंपनी इतनी पावरफुल हो जाती है, जो उसके नीचे I S, I P S होते हैं ना, वो उन्हीं के, उन्हीं के हाथ में होते हैं। तो मेजर जो पावर, एग्जीक्यूटिव पावर होती है ना, ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में होती है और उनके बंदे बैठे होते हैं। और ऊपर वाले जो मेजर पॉलिसी मेकर्स होते हैं, जो मेन रियल, अ, ऑनर्स होते हैं, वो उनको नहीं हिला पा रहे होते हैं। अब यहाँ पर उन्होंने उनको भी हिला दिया कि वो कहते हैं कि अब कंपटीशन से हम पर्सन लेंगे, अब सीधा ऐसे किसी भी आप पर्सन को अपॉइंट नहीं कर सकते। यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत दिक्कत होती है। ओके, तो ये आपका चार्टर्ड एक्ट 1853 था। उसके बाद आपका जो एक्ट आता है उस एक्ट का नाम होता है चार्टर एक्ट 1853। इसमें क्या होता है, ये लास्ट सीरीज का चार्टर्ड एक्ट होता है। इसने पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम एक तो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव फंक्शंस इनको अलग किया। बाद में जाके समझेंगे लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव फंक्शंस क्या होते हैं। इन्होंने नए मेंबर्स जो हैं वो आपके इंट्रोड्यूस किए। सबसे पहले यहाँ पे याद रखना कि लेजिस्लेटिव and executive member, मतलब आपकी पावर फंक्शंस को अलग किया, किसकी, गवर्नर जनरल काउंसिल की। और यहाँ पर छह न्यू मेंबर्स, पहले तीन थे ना, छह न्यू मेंबर्स जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में आपके इंट्रोड्यूस किए गए। मतलब एक तरीके से सेपरेट लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है यहाँ पर आई, जिसको बोला गया as a Indian legislative council, जिसके पास ये पावर थी कि वो लॉ भी बना सकती है। इसको एज अ बोला गया मिनी पार्लियामेंट, और जो भी आपके प्रोसीजर ब्रिटिश पार्लियामेंट में लिए थे। तो मैंने क्या बोला, मैंने सिंपल सी आपको ये बात बोली कि यहाँ पर it separated for the first time एक तो लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव काउंसिल, और साथ ही साथ it establish a separate governor general's legislative council which came to known as the Indian Legislative Council, जिसको एज अ मिनी पार्लियामेंट भी बोला गया। तो हम कह सकते हैं कि एक फुल मेंबर बनाई गई भाई, मतलब एक law member was made a full member of, uh, जो आपका गवर्नर जनरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल, और जहाँ पे वो सिक्स मेंबर्स उसको दिए गए। सिक्स मेंबर्स क्या थे, एक चीफ जस्टिस था, एक जज था कलकत्ता का, चार रिप्रेजेंटेटिव होते थे इसमें, बंगाल, मद्रास और बॉम्बे और नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस के। और ये जो प्रोविंशियल रिप्रेजेंटेटिव होते थे कौन होते थे, सिविल सर्वेंट्स जो होते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें इस एक्ट में आपकी हुई, राइट। बट इस एक्ट में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं, जैसे हमने देखा कि 1853 के एक्ट में क्या चीज़ हुई। पहले आपने देखा कि 1833 में ओपन सिस्टम, अ, जो है सिविल सर्विस, अ, मतलब कंपटीशन जो है सिविल सर्वेंट का ये हुआ। इस एक्ट में ऐसा क्या-क्या चीज़ हुई। सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ होती है कि जैसे आपने पिछले एक्ट में ये चीज़ नोटिस की कि पिछले एक्ट में ये चीज़ बोला गया कि भाई हम कंपटीशन जो है इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, अटेम्प्ट किया कि भाई ओपन सिस्टम जो है कंपटीशन इंट्रोड्यूस किया, बट उसमें क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा शोर मचाया, तो उस वक्त इंट्रोड्यूस नहीं हो पाया पूरी तरह। 1853 के एक्ट में ये चीज़ को पूरे तरीके से लागू किया गया, open competition system civil servants का इंट्रोड्यूस हुआ। तो मेजरली जो लागू होता है वो आपके होता है चार्टर्ड एक्ट 1853 में।
और यहाँ पर एक और चीज़ होती है कि एक कंपनीज का जो रूल है उसको एक तरीके से इंडियन टेरिटरीज में कह दिया गया कि भाई अब नहीं आप करोगे, अब आप रुक जाओ, क्लियर इंडिकेशन उनको मिल गई थी। यहाँ पर एक और चीज़ हुई कि इसने इंट्रोड्यूस किया, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर अब इंडियंस को भी लिया जाता था for the first time, it introduced for the first time local representation. Local representation का मतलब क्या है, इंडियन। पहले इंडियन को नहीं लिया जाता था ब्रिटिश गवर्नमेंट में, अब इंडियन को लिया गया लेजिस्लेटिव काउंसिल में। मतलब गवर्नर जनरल की जो फोर मेंबर्स की काउंसिल्स थी उसमें मद्रास, बॉम्बे और बंगाल और आगरा, इनके लोगों को वहाँ पे इंडियंस को लिया गया। ये आपका चार्टर्ड एक्ट 1853 था। और अगला जो एक्ट आता है जिसको आप 1858 का एक्ट कहते हो, वो आपका एक्ट है कंपनी का, क्राउन का एक्ट, सॉरी, जिस एक्ट में आपका जो है कंपनी का रूल को खत्म कर कर आगे बढ़ा जाता है, राइट। आई होप ये एक्ट्स आपको बहुत इजीली समझ में आ गए होंगे और ये बहुत इजी एक्ट्स थे। मैंने आपको बहुत डिटेल में इनको बताया कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इनका क्या था, क्यों ये आए, क्या ये रीज़न था। इन द नेक्स्ट पर्टिकुलर हम फेस में बात करेंगे आपके क्राउन रूल्स के, क्राउन की कंपनी के जो रूल्स थे उनके बारे में कि 1947, 1858 से लेकर 1947 तक क्या चीज़ें होती हैं, राइट।